फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में। आज मैं वापस आई हूँ आपके साथ एक नया केक लेकर। केक एक नहीं फ्रेंड्स, दो है बेसिकली। आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने दो केक रखे हुए हैं। तो मैं ये दोनों केक अलग-अलग नहीं बनाने वाली हूँ। इन दोनों केक को मैं एक के ऊपर एक रख के टू tier केक बनाने वाली हूँ। और दोनों टियर को अगर मैं इसका वेट देखूँ तो ये चार पाउंड का अप्रॉक्सीमेटली वेट हुआ था। और यहाँ पे मैं वो जो पुरानी वाली टेक्निक होती थी ना, जिसमें हम लोग एक के ऊपर एक बोर्ड रख के पार्चमेंट पेपर लगा के होल करके डावल डाल के, और डावल आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे उसको ऑलरेडी क्लिंग रैप किया हुआ है। मैं ऐसे सीधा डावल बिल्कुल नहीं यूज़ करती हूँ, उसको यूज़ करके उसमें ऊपर ऐसे अंदर ऊपर डाल के इंसर्ट करके फिर हम लोग ये टेक्निक यूज़ करते थे। ये मुझे पहले पता थी और रिसेंटली मैंने नई टेक्निक सीखी है। कैसे सीखी है, क्या सीखा है, वो मैं आपको आप अपने आने वाले अपकमिंग वीडियोस में ज़रूर दिखाऊंगी जब भी मैं नेक्स्ट टू tier केक बनाऊंगी। यहाँ पर मैंने वही पुरानी टेक्निक यूज़ करके केक रख दिया है। और बट ये केक अंत में बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगा, क्योंकि देखिए तरीके हैं थोड़ा बहुत बदल जाते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। नया नया सीखते जाएंगे और पुराना पुराना भी अप्लाई करते जाएंगे। फिर यहाँ पे मैंने ये केक को सेट कर दिया है। इस केक का जो कलर है वो लाइट ग्रे कलर है और ये केक बेसिकली मैं बना रही हूँ बच्चे के फ्रॉक के हिसाब से, जो बच्चे का बर्थडे का जो कपड़ा होने वाला है उसके हिसाब से ये डिज़ाइन पूरा जा रहा है। और यहाँ पे मैंने ये फॉन्डेंट स्ट्रिप काटी हुई है पिंक कलर की। फॉन्डेंट के स्ट्रिप अप्लाई करने से पहले हमेशा ये ध्यान रखिएगा कि वो बहुत ज़्यादा ड्राई ना हो, क्योंकि अगर वो ड्राई हो गई ना तो वो टूट जाएगी, लगाने में इतनी फ्लेक्सिबल नहीं होगी। तो आप कोशिश ये करिए कि तीन चार घंटे पहले ही उसको बनाइए और उसमें टाइलॉस वगैरह का इस्तेमाल मत करिएगा, अदरवाइज़ वो टूट जाएगी। फिर मैंने ले लिया है ये ढेर सारा सोने का पाउडर यानी कि गोल्डन डस्ट, और उस पर मैं डाल रही हूँ एवेपोरेक्स, जिससे उसको लिक्विड मिलेगा और मतलब लिक्विड कंसिस्टेंसी में आ जाएगा। और ये बच्ची का जिसका बर्थडे है उसका फ़ोटो है, इसको मैंने फ़ोटो प्रिंट करा के, ये एडिबल प्रिंट नहीं है, इसको मैंने फ़ोटो प्रिंट करा के फॉन्डेंट में चिपका लिया है ताकि इसका डेकोरेशन इजी रहे। और ये जितन जो भी आप ये देख रहे हैं, मैं जो भी चीज़ें ये मोती वगैरह जो है सेट, ये पूरा जो मैं गोल्डन कर रही हूँ, ये सब मैंने रात को ही बना के रख लिया था ताकि ये इजीली ड्राई हो जाए, ये सारा लीव्स वगैरह, क्योंकि फिर ये लास्ट मोमेंट पे नहीं बनता है और फिर बहुत ज़्यादा ट्रिकी हो जाता है।
और लास्ट मोमेंट पे जब भी हम फॉन्डेंट को चिपकाते हैं तो मैं हमेशा एडिबल ग्लू का इस्तेमाल करती हूँ और ये मेरा कन्फेक्ट का एडिबल ग्लू है। और आ, क्योंकि मुझे लगता है कि अगर लास्ट मोमेंट पे पानी वानी का इस्तेमाल करें वो सेट वेट ना हो तो फिर और मुसीबत। वैसे ही क्रीम केक थोड़ा सा कंसिस्टेंसी लाइक थोड़ा सा वो, वो आ, क्या बोलते हैं मॉइस्चर ज़्यादा छोड़ देते हैं, तो मैं कोशिश करती हूँ कि मैं एडिबल ग्लू का इस्तेमाल करूँ। फिर यहाँ पे मैंने पूरे में फिर वापस से ग्लू चिपका दिया है, लेस लगा दी है वापस से। ये अब जो भी इसका वाइट वाइट पार्ट मुझे दिख रहा है इसको भी मैं, मैं ब्रश से कंप्लीट कर देती हूँ ताकि ये बिल्कुल भी दिखाई ना दे वाइट वाइट सा पार्ट। हमें बार बार ना उसको एवापोरेक्स डालना पड़ जाता है, ये क्या बार बार ड्राई हो जाता है, ये बड़ा इरिटेटिंग काम लगता है, बट ठीक है। बट मुझे ये सब करने में बड़ा मज़ा आता है। इसको गोल्डन गोल्डन मैंने पेंट कर दिया है पूरा का पूरा। और पहले मैंने कभी जीवन में ब्रश नहीं पकड़ा अपने स्कूल कॉलेज की लाइफ में, लेकिन अभी जब से केक बनाना शुरू किया है तब से मैं अपने आप को आर्टिस्ट समझने लग गई हूँ। मुझे लगता है कि मैं आर्टिस्ट बन गई हूँ मैं, क्योंकि मेरे फैमिली में सब लोग ब्रश यूज़ करते थे, मैंने कभी यूज़ नहीं किया। फिर यहाँ पे मैंने ये फ्लावर्स, ये फ्लावर्स के ये वायर आते हैं, गॉज वायर होते हैं, ये हर साइज़ में अवेलेबल है। ये मैंने फ्लावर्स भी बना के रखे थे। बच्ची की फ़्रॉक जो वो आज बर्थडे में पहनने वाली है उसमें ये पिंक और ग्रीन फ्लावर्स ही हैं, और तो उनकी मदर का कहना था कि मुझे ये पिंक और ग्रीन ही चाहिए, तो मैंने फिर पिंक और ग्रीन ही फ्लावर्स बनाए हैं और ये फ्लावर्स लगा दिए हैं मैंने। ये डिज़ाइन उन्होंने ही मुझे सजेस्ट किया था, मेरा इसमें खुद का कुछ वो नहीं है। जो ये मैंने क्राउन बनाया है ना, ये मैंने खुद से बनाया है बिना किसी मोल्ड के। जी हाँ, ये मैंने बिना किसी मोल्ड के बनाया है और ख़ुद से ये स्ट्रिप वगैरह मोड़ के और उसके ऊपर ये मोर वाला जो शेप मैंने दिया है, क्राउन जैसा जो दिखना चाहिए। और वो एक वो गोल गोल वाला क्राउन मैंने नहीं बनाया जिसमें ऊपर से हम लोग ऐसे तिकोना तिकोना काट देते हैं, वो मैंने नहीं बनाया, मुझे वो कम अच्छा लगता है। मैंने सोचा थोड़े मेहनत कर लेते हैं, मैंने ये वाला क्राउन बनाया है। इस क्राउन को कैसे बनाते हैं अगर आपको सीखना है तो आप मुझे ज़रूर बताइएगा, मैं इसका वीडियो ज़रूर डालूंगी। फिर मैंने ये क्राउन बना दिया, फूल पत्ती सब कुछ चिपका दिया। और अब आप देख रहे हैं कि मेरे पास कुछ छोटे-छोटे वाइट फ्लावर्स भी पड़े हैं। ये देखिए फ्रॉक है बच्ची की, उसमें आपने देखा कि पिंक और ग्रीन फ्लावर्स हैं, तो वो मुझे लगाने पड़े। और अभी जो वाइट फ्लावर्स हैं, अब फ्रॉक में भी वो वाइट फ्लावर्स हैं, उसमें वो पिंक और ग्रीन के ऐसे एक फूल पत्ती जैसी बनी हुई है। तो मैंने डायरेक्टली जो जेल कलर होता है ना उसके, देखिए मेरे टेबल पे कितने सारे ब्रशेस पड़े हैं, ऐसा लग रहा है मैं सच में रियल आर्टिस्ट बन गई हूँ। तो और रियल आर्टिस्ट की वैसे एक पहचान होती है, काम भले कुछ ना हो लेकिन फैलाना बहुत है। तो मेरे सारे ब्रश मैंने यहाँ पे डाल दिए लाके, और अब मैं एक एक फूल में कलाकारी कर करके कर करके उसको उसमें चिपकाने वाली हूँ और एक एक फ्लावर लगाऊंगी, धीरे धीरे उसको सजाऊंगी। अंत में जो केक आया ना मुझे बहुत सुंदर लगा देखने में। और फिर जब ये पहुंचा उनके पास तो दे वर रियली हैप्पी। उन्होंने कहा मुझसे कि बहुत ज़्यादा केक सुंदर था और बच्ची ने बहुत इंजॉय किया इस केक को। और केक बहुत ही अच्छा लगा दिखने में मुझे भी और उन्हें भी। आप भी बताइएगा फ्रेंड्स ये केक आपको कैसा लगा देखने में, क्योंकि मेहनत मैंने बहुत करी थी इस केक में फाइनली। और, अ, जब गोल्डन वोल्डन लग जाता है ना और तो अच्छा लगता है देखने में। तो मुझे भी ये केक अच्छा लगा था फाइनली और फाइनल लुक इसका बहुत ही सुंदर आया था। ये मैं फटाफट से डायरेक्टली जेल कलर निकाल करके उसको हल्का सा लिक्विड बना के, मुझे कोई डिब्बा नहीं मिला, मैंने बेटी से कहा मुझे बॉक्स ला के दो, कोई प्लेट ला के दो, उसने मुझे, अ, पेन का कवर ला के दे दिया, बोला कि लो मम्मा इसको आप इस्तेमाल करो, क्योंकि मुझे लेट हो रहा था और मुझे फटाफट से केक इसको फिनिश करना था। और मैंने ये पत्तियाँ फूल सब बना डाला इसमें। और गाइज़ आप प्लीज़ मेरे वीडियोस को लाइक करा करिए, आप लोग बिल्कुल भी लाइक नहीं करते हैं। आप लोग लाइक नहीं करेंगे तो फ्रेंड्स मेरा वीडियो कैसे आप, आप आगे प्रमोट करेंगे। लोगों को बताइए कि देखिए मैं कितनी अच्छी फूल पत्तियाँ बना लेती हूँ, क्योंकि, अ, देखिए, देखिए मैं आपको कितना प्यार से आपको दिखा रही हूँ, सिखा रही हूँ, जो कुछ भी मुझे आता है मैं आपको सब सिखाती हूँ कि प्लीज़ आप इसको सीखिए और देखिए और मुझे बताइए कि मैंने कहाँ गलत किया। आप लोग अपने राय मुझे ज़रूर दे सकते हैं, आप मुझे सिखा, आप भी मुझे सिखाइए। और मुझे सीखने की बहुत ललक रहती है, भूख है मुझे सीखने की। मुझे लगता है मुझे जो कुछ सीखने को मिले मैं फटाफट से सब सीख लेना चाहती हूँ। और, अ, मुझे लगता है सब कुछ करना चाहिए, है ना। तो मैंने कभी नहीं सोचा था कि मैं ब्रश से कलर इस्तेमाल करूँगी, पर, अ, करना पड़ा, अब मैंने वो भी सीख लिया। तो प्लीज़ आप लोग मेरे वीडियोस को लाइक ज़रूर करा करिए। आप लोग वीडियोस को लाइक करेंगे तो मुझे भी थोड़ा मोटिवेशन मिलेगा कि हाँ मुझे अब क्या करना है, आगे क्या और सुधार करने हैं। तो फाइनली आप देख सकते हैं ये थोड़ा-थोड़ा सा कंप्लीट हो, होने पहुंच गया है केक मेरा। मैंने पूरा ऑलमोस्ट डेकोरेशन इस पर कंप्लीट कर दिया है, बट एक वो होता है ना कि मन में थोड़ा सा अभी कुछ रह गया, अभी कुछ रह गया, अभी कुछ रह गया। तो मैंने एक एक छोटा छोटा सा ये बेकर्स विले का ही मेरा, अ, स-, सिल्वर पर्ल है, ये मैंने उठा के एक एक इसके बीच में लगता लगा दिया। ये मुझे बाबा इलायची जैसा फील देता है, हालांकि मैंने इसे कभी खाया नहीं क्योंकि मुझे बाबा इलायची बिल्कुल पसंद नहीं है। ये दिखने में एकदम बाबा इलायची जैसा होता है, कभी-कभी लगता है कुछ नहीं, ये नहीं ख़त्म हो गया तो मैं बाबा इलायची लगा दूँगी। और, अ, उसके बाद में ये फाइनल टच मैंने इसको दे दिया है। और क्राउन को मैंने सिर्फ आगे से पेंट किया है, मैंने पीछे से पेंट नहीं किया है क्योंकि मुझे ज़रूरत नहीं लगी। मुझे लगा आगे ही केक का फ़ोटो खींचा जाता है तो मैंने आगे से लगा दिया है। और ये जो मैंने अपना वाइट वाला बोर्ड है इसको मैंने कवर नहीं किया था, ये सॉरी ये जो गोल्डन बोर्ड है इसको मैंने कवर नहीं किया था क्योंकि मुझे लगा कि ज़रूरत नहीं है। तो गाइज़ ये मेरा केक बनके एकदम तैयार हो चुका है और अब आप मुझे बताइएगा ये केक आपको कैसा लगा। मेरे वीडियोस को लाइक शेयर और सब्सक्राइब प्लीज़ ज़रूर कर लिया करो, प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़, थोड़ा सा मुझे भी मोटिवेशन मिले। और, अ, मेरे वीडियोस को देखिएगा, लोगों के साथ शेयर करिएगा। अगर कुछ भी सीखने को मिलता है तो लाइक कमेंट ज़रूर करिएगा। चलिए okay, bye bye, thank you, मिलते हैं फिर नए नेक्स्ट केक में। Thank you.